एक बार फिर से आप लोग का स्वागत है GK/GS क्यूज में। फ्रेंड्स, इस क्यूज में आज 12 महत्वपूर्ण प्रश्न को शामिल किए गए हैं। फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग को पता है कि प्रत्येक दिन आठ बजे क्यूज प्रोवाइड कराया जाता है फ्रेंड्स, और आंसर सोचने के लिए पाँच सेकंड का वक्त दिया जाता है। तो आज का जो सवाल है जो काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसलिए पूरा क्यूज अवश्य खेलें और कमेंट करके लास्ट में हमें जरूर बताइएगा कि आप बारह में से कितना सही किया है। फ्रेंड्स देखिए, ये सभी प्रश्न है जो किसी न किसी प्रतियोगिता परीक्षा में पूछा हुआ है और आगामी सभी प्रकार के प्रतियोगिता परीक्षा के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। चलिए तो क्यूज के लास्ट में कल जो मैंने सवाल पूछा था पहले उसका जवाब देख लेते हैं, फिर क्यूज शुरू करते हैं। कल मैंने आपसे सवाल पूछा था कि डिप्थीरिया से मानव शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, श्वास नली डिप्थीरिया से प्रभावित होता है। तो चलिए क्यूज को शुरू करते हैं। आज का पहला सवाल यह रहा फ्रेंड्स कि किस पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत समाज के समाजवादी ढांचे की स्थापना का संकल्प संकल्प लिया गया था? गेस करें। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, द्वितीय पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अगला सवाल को देखते हैं। अगला सवाल यह रहा कि भारतीय संविधान वकीलों का स्वर्ग है, किसने कहा? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है कि भारतीय संविधान वकीलों का स्वर्ग है, किसने कहा है? गेस करें। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जेनिंग्स ने कहा है। चलिए सवाल नंबर तीन को देखते हैं। सवाल नंबर तीन है कि यदि कोई व्यक्ति कैंसर से पीड़ित है तो उसे किसे दिखाना चाहिए? गेस करें, ऑप्शन आपके सामने है, समय अब आपका शुरू होता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ऑन्कोलॉजिस्ट, क्योंकि फ्रेंड्स ऑन्कोलॉजी के अंतर्गत कैंसर का अध्ययन किया जाता है, ये भी याद रखें। चलिए अगला सवाल को देखते हैं। सवाल नंबर चार है कि शरीर में कैल्शियम ऑक्सलेट की मात्रा बढ़ जाने से कौन सी बीमारी होती है? गेस करें, इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पथरी। ठीक है फ्रेंड्स, पथरी है जो कैल्शियम ऑक्सलेट का बना होता है। चलिए अगला सवाल को देखते हैं। अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द भारतीय संविधान की प्रस्तावना में उल्लेखित नहीं है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, गेस करें राइट आंसर।
इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, संघीय है जो उल्लेखित नहीं है, बाकी ये ए और बी और सी में जो है उल्लेखित है। चलिए अगला सवाल को देखते हैं। अगला सवाल है कि गर्म शीशे को धीमे धीमे ठंडा करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, गेस करें राइट आंसर। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, उसे एनीलिंग कहा जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए सवाल नंबर सात को देखते हैं। सवाल नंबर सात आप लोग के सामने यह रहा कि सौर ऊर्जा द्वारा पूर्ण रूप से संचालित विश्व का सर्वप्रथम हवाई अड्डा कौन है? गेस करें राइट आंसर क्या होगा। ऑप्शन आपके सामने है, समय शुरू होता है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, कोचिन अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। चलिए सवाल नंबर आठ को देखते हैं। सवाल नंबर आठ रहा फ्रेंड्स कि पर्वतों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? गेस करें पर्वतों के अध्ययन को क्या कहा जाता है। इसका राइट आंसर क्या होगा? समय आपका शुरू होता है, गेस करें। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, orology. Orology के अंतर्गत पर्वतों का अध्ययन किया जाता है। चलिए फ्रेंड्स सवाल नंबर नाइन को देखिए कि स्वपरागण का परिणाम क्या होगा। देखिए एग्जाम में पूछा हुआ प्रश्न है, इसका राइट आंसर क्या होगा, गेस करें। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अंतः प्रजनन। ठीक है फ्रेंड्स, स्वपरागण का परिणाम क्या होगा, अंतः प्रजनन। चलिए सवाल नंबर दस को देखते हैं। सवाल नंबर दस यह रहा कि निम्न में से कहाँ के घास स्थलों में सामूहिक खेती की जाती है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, गेस करें राइट आंसर। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, पंपास। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए सवाल नंबर ग्यारह को देखें। सवाल नंबर ग्यारह है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रत्यक्ष कर है? तो गेस करें प्रत्यक्ष कर क्या होगा, ऑप्शन आपके सामने है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, आयकर है जो प्रत्यक्ष कर के अंतर्गत आता है। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए सवाल नंबर बारह की ओर बढ़ते हैं। सवाल नंबर बारह यह रहा कि भारत में रेपो दर का संबंध है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, गेस कीजिए भारत में रेपो दर का संबंध है। राइट आंसर गेस करें।
राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, भारत में रेपो दर संबंधित किससे है? तो सरकारी प्रतिभूतियों से। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए सवाल नंबर तेरह जो इस क्यूज का लास्ट प्रश्न है, इसका जवाब आप हमें कमेंट करके दीजिएगा। सिंपल सा प्रश्न है फ्रेंड्स कि निम्न में से कौन भारत का राष्ट्रीय गीत है? ऑप्शन आपके सामने दिया हुआ है, इसका राइट आंसर क्या होगा आप हमें कमेंट करके बताइएगा। निम्न में से कौन भारत का राष्ट्रीय गीत है? ठीक है फ्रेंड्स, क्यूज अच्छा लगे तो लाइक जरूर करें, दोस्तों में शेयर जरूर करें। फ्रेंड्स देखिए प्रत्येक दिन पाँच से सात मिनट समय निकाल करके क्यूज अवश्य खेले। मैं देखिए प्रत्येक प्रत्येक दिन कंटिन्यू आपको क्यूज प्रोवाइड करता हूं फ्रेंड्स, इसलिए आप लोग भी प्रत्येक प्रत्येक दिन खेलते रहें, जिससे GK/GS का लेवल बना रहे। देखने के लिए थैंक्स।